मैं सोचता था नरेंदर मोदी जी यूटर्ण के उस्ताद है पर ये तो यूटर्ण के उस्ताद को भी पीछे छोड़ दिया है निटीश कुमार जी तर बिहार के मुख्य मंत्री निटीश कुमार ने MDA में जाने पर विपक्ष की ओर से कई तरह के बयान दिये जा रहे हैं बुद्धवार याने की 31 जन्वरी को कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने बिहार के मुख्य मंत्री पर हमला करते हुए कहा कि मैं सोचता था कि नरेंदर मोदी यूटर्ण के उस्ताद है लेकिन निटीश कुमार ने तो यूटर्ण के उस्ताद को भी पीछे छोड़ दिया तो आईए आपको भी सुनाते हैं कि जैराम रमेश ने अपने इस बयान पर क्या कुछ कहा है बता दें कि जैराम रमेश ने कटिहार में ये बयान दिया है उधर इंडिया गटबंदन में सीट शेरिंग के मामले पर भी उन्होंने कहा उन्होंने अपने इस बयान में आगे कहा हमारी ओर से तो कुछ फाइनल नहीं हो पाया है देखिए जब गटबंदन में होते हैं और बातचीत चल रही होती है तो बहतर होता है कि सब एक ही अवाज में बोलें एक तरफा नहीं हो सकता हमने कोई घूशना नहीं की है इंडिया गटबंदन में तीन पार्टियां हैं अलग-अलग लड़ना है कि भारत जोडो नियायात्रा के तहट जहां भी राहुल गांधी जा रही है वह अलाइंस की पार्टी बिखर जा रही है इस पर जैराम रमेश ने कहा ये तो E.D. और C.B.I. का कमाल है जारखन में कोशिश की जा रही है बिहार में नितीश कुमार को यूटन करवाया गया प्रधार मंत्री की ये सब रण नीती है भारत जोडो नियायात्रा की सफलता से भारत की जनता का ध्यान हटाना चाहते हैं आपको बता दें कि बिहार की सियासत में एक बार फिर से बदलाब देखने को मिला है बीते दिन मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने आरजेटी के साथ गटबंदन तोड़ कर बीजेपी के साथ हाथ मिलाया और एक बार फिर से नई सरकार का गठन किया नितीश कुमार ने नौवी बार मुख्य मंत्रिपद की शपत ली इसी बीच कॉंग्रस के नेता जैराम रमेश ने नितीश कुमार पर जमकर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि नितीश कुमार आया राम गया राम नहीं है वे आया कुमार गया कुमार है उन्होंने INTIA गटबंदन के बारे में भी बात की आपको बता दे कि जैराम रमेश ने कहा नितीश कुमार के जाने से इंडिया गटबंदन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ये सब नितीश कुमार ही खासियत है वे आयाराम गयाराम नहीं है बलकि वे तो आया कुमार गया कुमार है ये सब प्रधान मंतरी मोदी द्वारा रचा गया है जिन्होंने कल को नितीश कुमार के विश्वास घात के दिन के रूप में देखा आज आप देख रहे हैं कि किशन गंज व अभिहार के लूग राहुल गांदी और भाले चोड़ नया यात्रा को जबरदस्त प्रतिक्रिया दे रहे हैं वीडियो डेस्क अमरोजाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें